दोस्तो भारत के 36 गड़ में एक नदी ऐसी है जो सोना उगलती है। आपको सुनकर हैरानी तो जरूर हो रही होगी पर यह सच है। यह मामला कांकेर जिले में कोली बेडा ब्लाक के कोटरी संगम घाट का है। ग्रामी आज भी इस संगम घाट पर नदी से सोना निकालते हैं। हालांकि रेच से सोने के कण मिलने के पीछे की वजह का आज तक कोई पता नहीं लग पाया है। भारत की इस नदी से सैकडों वर्षों से सोना निकलता आ रहा है। नदी के आसपास रहने वाले कई परिवार नदी के रेच से सोना निकालने का काम करते हैं और इसी से अपना घर चलाते हैं, बरसात में कोली बेडा ब्लॉक के ग्रामेन लोग खेती करते हैं और बरसात के खत्म हो जाने पर नदी से सोना निकालने में जुट जाते हैं, बता दे यह गाव के जिये फिल्म आने के बाद बेहत चर्चित हो गया है, वैज्यानिकों और भूगर भशास्त्र का मानना है कि नदी कई चट्टानों से होकर गुजरती है, और इस दोरान घर्शन के कारण सोने के कन घुल जाते हैं, जिसे ग्रामेन लोग छान कर सोना निकालते हैं, जानकारों का कहना है कि ग्रामेन कोटरी गाव के संगम घाट से सैकडों वर्षों से सोना निकालते आ र पुछ नदी नदी, कोटरी नदी, बड़े डूंगर और रावघाट के अलावा महाराष्ट्र की भी कुछ नदियों में जाकर सोना निकासी का काम करते हैं, नदी से निकलने वाला यह सोना हाई क्वालिटी का होता है